दोस्तों, साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को कई ऐसे बेहतरीन अभिनेताओं के लिए जाना जाता है जिनकी फैन फॉलोइंग ना केवल south india में है बल्कि ये पूरे देश में जाने जाते हैं और पसंद भी किए जाते हैं। और इन्हीं में कई ऐसे सुपरस्टार्स भी हैं जिन्हें देश भर में बॉलीवुड स्टार्स से भी ज़्यादा नेम और फेम मिला हुआ है। तो इसी के चलते आज हम आपके लिए यहाँ पर दक्षिण भारत के टॉप सेवन सुपरस्टार्स के बारे में बताने वाले हैं जिन्होंने लाखों फैंस के दिलों पर कब्जा किया हुआ है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं उन सभी टॉलीवुड के सुपरस्टार्स के बारे में तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो के लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए। टॉप टॉलीवुड सुपरस्टार्स की जब भी बात होती है तो उनमें से जो फर्स्ट नंबर पर आते हैं वो वन एंड ओनली rajnikanth के सिवा कोई दूसरा कैसे हो सकता है। तो नंबर वन पर हैं सुपरस्टार rajnikanth. दोस्तों, जब भी साउथ इंडियन फिल्म हिस्ट्री के सबसे बड़े सक्सेसफुल और फेमस Megastar की बात होती है तो rajnikanth दक्षिण भारत फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार्स माने जाते हैं। वह अपनी थलाइवर की अनूठी शैली, डायलॉग डिलीवरी और अपने लार्जर देन लाइफ व्यक्तित्व के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई ब्लॉकबस्टर फिल्मों में अभिनय किया है और पूरी दुनिया में उनके बड़े पैमाने पर प्रशंसक भी हैं। rajnikanth का जन्म 12 दिसंबर 1950 को मद्रास में हुआ था। दोस्तों, rajnikanth ने अपनी पहली फिल्म के साथ ही अपना नाम बदला और rajnikanth के नाम से सबके दिलों में अपनी पहचान बना ली। 1975 में अपूर्व रागंगल की पहली फिल्म के बाद वह बड़े पर्दे पर छा गए, लेकिन शुरुआत में rajnikanth ने कई निगेटिव रोल भी किए हैं और इन्हीं रोल के दम पर इन्हें सुपरस्टार का दर्जा मिला है। बात की जाए rajnikanth की हिंदी फिल्म तो उन्नीस सौ तिरासी में अंधा कानून उनकी पहली हिंदी फिल्म थी। इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में मुल्लुम मलरम के लिए इन्हें इनका पहला फिल्म फेयर और तमिलनाडु पुरस्कार मिला है। इसके बाद तो rajnikanth black and white, colour, motion picture और थ्री डी में काम करने वाले पहले भारतीय अभिनेता बन गए। rajnikanth की टॉप फिल्म्स की बात की जाए तो बादशाह, शिवाजी, काला, एंथिरन, पेट्टा और 2.0 उनकी कुछ सबसे ज़्यादा कमाई वाली और ब्लॉकबस्टर मूवीज में से एक है। rajnikanth को दादा साहेब फाल्के, पद्म विभूषण, ntr नेशनल, कलाई मामड़ी इकतालीस पुरस्कार जैसे अंठावन अवार्ड्स मिल चुके हैं। पर्सनल लाइफ की बात अगर की जाए तो उन्होंने लता rajnikanth से शादी की है और उनकी दो बेटियां ऐश्वर्या और सौंदर्या फिलहाल फिल्म प्रोड्यूसर हैं। नंबर टू mahesh babu. दोस्तों, mahesh babu तेलुगु सिनेमा के सबसे लोकप्रिय और सफल सुपरस्टार्स में से एक हैं। इन्हें साउथ फिल्म इंडस्ट्री का सलमान खान माना जाता है। ये अपने लुक्स और आकर्षक व्यक्तित्व और अपने अभिनय कौशल के लिए जाने जाते हैं। मैडम तुसाद में मोम की स्टैच्यू हासिल करने वाले ये सबसे पहले तेलुगु सुपरस्टार हैं। दो हज़ार बाईस के टॉप टेन दक्षिण भारतीय अभिनेताओं की लिस्ट में mahesh babu को सेकेंड पोजीशन मिली हुई है। इनकी फेमस हिट मूवीज में ओकाडू, अथाडू, पोकरी, बिजनेसमैन, वन नैनो का दिने, श्री मुथुन महर्षि है। mahesh babu को अपने कैरियर में 25 अवार्ड्स मिल चुके हैं और अब तक इन्हें 34 बार नॉमिनेट भी किया गया है। इनका अपना एक production house Mahesh Babu entertainment भी है। साथ ही ये Thums Up, Flipkart, Denver, Byju, White Hat Junior जैसे 38 ब्रांड्स के ब्रांड एम्बेसडर भी है। नंबर थ्री पर है दोस्तों prabhas. prabhas ने अपने इसी नाम से ब्लॉकबस्टर फिल्म में बाहुबली के अपने किरदार से प्रसिद्धि पाई। ये तेलुगु फिल्म उद्योग के सबसे बड़े सुपरस्टार्स में से एक हैं और इनकी काफ़ी लंबी चौड़ी फैन फॉलोइंग भी है। इनकी blockbuster movies Baahubali the beginning और बाहुबली द कंक्लूजन भारत में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवीज में से एक रही है। prabhas को सबसे अधिक कमाई वाले डेब्यू अभिनेता का अवार्ड भी मिल चुका है। 2022 में इनकी फिल्म राधेश्याम, आदि पुरुष, सालार रिलीज हो चुकी है, जिनके दम पर इन्होंने अच्छी खासी कमाई के साथ बॉलीवुड में अपनी जगह भी बना ली। नंबर फोर allu arjun. दोस्तों allu arjun एक लोकप्रिय तेलुगु फिल्म अभिनेता हैं जो अपने स्टाइलिश लुक, अद्भुत डांस मूव्स और अपने अभिनय कौशल के लिए जाने जाते हैं। इनकी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है और वह तेलुगु फिल्म उद्योग के शीर्ष अभिनेताओं में से एक हैं। allu arjun की पुष्पा द राइजिंग स्टार ने 3.5 बिलियन से ज्यादा कमाई के साथ उन्हें युवाओं का आइकॉन बना दिया। जहां आधा भारत तेरी झलक पर ठुमके लगा रहा था, वहीं नौजवानों ने उनकी स्टाइल, बॉडी लैंग्वेज और हेयर कट के साथ बियर्ड भी कॉपी की। अब तक के अचीवमेंट्स की बात की जाए तो allu arjun ने बेस्ट एक्टिंग के लिए स्क्रीन पर 33 अवार्ड्स जीते हैं और देसुम दुरु परुगु, आर्य टू, रेस गुरुम, सरै नोड्डू, अला वैकुंठपुरमुरु उनकी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्में हैं। नंबर फाइव suriya. suriya एक तमिल अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्मों में अपने प्रदर्शन के लिए कई पुरस्कार जीते हैं। वह अपनी बहुमुखी प्रतिभा, एक्शन सीक्वेंस और जटिल किरदारों को आसानी से चित्रित करने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं। गजनी, वारणम, आयराम, अयान, सिंघम टू, एस थ्री उनकी टॉलीवुड में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली सुपरहिट ब्लॉकबस्टर मूवीज हैं। नंबर सिक्स जूनियर ntr. दोस्तों 2022 में रिलीज हुई बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई करने वाली मूवी आरआरआर के fame junior NTR South Indian movies के टॉप एक्टर्स में फिफ्थ पोजीशन पर आते हैं, जो अपने आकर्षक प्रदर्शन, एक्शन दृश्यों और दर्शकों से जुड़ने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने कई ब्लॉकबस्टर फिल्मों में अभिनय किया है और तेलुगु सिनेमा के सबसे सफल अभिनेताओं में से एक हैं। 20 मई उन्नीस सौ तिरासी को हैदराबाद में जन्म लेने वाले जूनियर ntr ने अपने दादाजी की फिल्म ब्रह्मऋषि विश्वामित्र और रामायण से ही आठ साल की उम्र में बाल कलाकार के रूप में अपने कैरियर की शुरुआत करी। उन्हें अब तक लगभग 30 पुरस्कार मिल चुके हैं, जिसमें 9 फिल्म फेयर अवार्ड्स शामिल हैं। ये जितना अपने एक्टिंग कैरियर के लिए फेमस हैं, उतना ही इनके चैरिटी के चर्चे भी हैं। नंबर सेवन kgf 2 के सुपरस्टार यश ने केजीएफ और केजीएफ चैप्टर 2 में कमाई के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं।
और ये मूवी ब्लॉकबस्टर हिट रही। यश के नाम से मशहूर इस कन्नड़ एक्टर का असली नाम नवीन कुमार गौड़ा है। ये एक साउथ इंडियन एक्टर होने के साथ साथ हाईएस्ट पेड एक्टर्स में से एक हैं। इन्होंने अपनी फिल्मी कैरियर की शुरुआत 2004 में नंदा गोकुला नाम के एक टेलीविज़न नाटक से की। फिर 2008 में मोगिना मनसू के साथ फिल्मों में डेब्यू किया और best Filmfare actor award भी जीता। तो दोस्तों, ये थे साउथ इंडियन मूवीज के वो सेवन सुपरस्टार जिन्होंने ना केवल टॉलीवुड बल्कि बॉलीवुड में भी सबको अपना दीवाना बनाया हुआ है। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपनी प्रक्रिया ज़रूर साझा करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।